नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime tv और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी और हमारे सभी दर्शकों को भाई दूज की हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई। और आज का शुभ मुहूर्त क्या कहता है और आज आपके ग्रहों के सितारों के हाल क्या है, इन सब तमाम बारे में जानने के लिए आज हमारे साथ इस खास कार्यक्रम में मौजूद है ज्योतिष पंडित रविशंकर जी। रविशंकर जी, Prime tv पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद और आप सभी को भाई दूज की ढेर सारी शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाई।
देखिए पंडित जी, लगातार हमारे पास भाई दूज से जुड़े हुए सवाल तो आ ही रहे हैं, लेकिन पहले जानेंगे कि पंचांग और राशिफल क्या है। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे पंडित जी कि आज का पंचांग क्या कहता है।
जी, ओम बुद्धाय नमः, ओम बुद्धाय नमः, ओम बुद्धाय नमः, ओम बुद्धाय नमः, ओम बुद्धाय नमः। आज का पंचांग विक्रम संवत 2080 कार्तिक मास शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि है। दिन बुधवार और दिनांक 15 नवंबर 2023। नक्षत्र ज्येष्ठा, चंद्रमा वृश्चिक राशि में स्थिर, सूर्योदय प्रातः छह बजकर पच्चीस मिनट, सूर्यास्त सायं छह बजकर सोलह मिनट पर, राहु काल बारह से डेढ़ बजे दोपहर तक।
ठीक है, देखिए पंडित जी, ये तो रही पंचांग की बात। अब रुख करते हैं राशियों का। सबसे पहले आपसे हम शुरुआती तीन राशियों के बारे में जानना चाहेंगे कि आखिर मेष, वृष और मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा होगा।
जी। देखिए, पहली राशि मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए आत्मबल बना रहेगा, विरोधियों से मुक्ति मिलेगी आपको, व्यवसाय में मनचाहा लाभ होगा, आपके कार्य पूर्ण होंगे। साथ ही दूसरी राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि की बात करें, व्यवसाय से लाभ होगा, घर में शांति का वातावरण रहेगा, शिक्षा में आपकी रुचि बढ़ेगी, साथ ही नौकरी में सहयोगियों से लाभ होगा। आपकी तीसरी राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए कार्य में, कार्य क्षेत्र में नई समस्या आ सकती है, साथ ही कम लाभ होगा। उतावलेपन ना करें अपने मन में, जल्दबाजी ना करें। साथ ही आने वाला समय आपके लिए आज का दिन भी अच्छा रहेगा।
ठीक है पंडित जी, कर्क, सिंह और कन्या राशि वालों के लिए आखिर आज का दिन कैसा बीतने वाला है?
कर्क राशि वालों के लिए राजनीतिक क्षेत्र में सम्मान बढ़ेगा, लाभकारी योजनाओं में पूंजी निवेश कर सकते हैं, संभव है, और व्यवसायिक लाभ बढ़ेगा। अगली राशि सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए मानसिक तनाव बना रहेगा, नौकरी की स्थिति अनुकूल रहेगी, व्यवसाय में आप सूझबूझ से आपके लाभ होगा।
अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए उत्साह में वृद्धि होगी, नौकरी में उन्नति के संकेत हैं, साथ ही आप व्यवसाय में लाभ होगा, घर में आनंद रहेगा।
ठीक है पंडित जी, ये तो रही छह राशियों की बात। अब बाकी छह राशियों के बारे में जानने से पहले शुरुआती एक बार फिर से तीन राशियों का ज़िक्र करते हैं कि तुला, वृश्चिक और धनु राशि वालों के तारे आज क्या कहते हैं?
तुला राशि वालों के देखा जाए तो आ, तुला राशि वालों के लिए आप अपने बढ़ते हुए कार्य पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें। आप अपने पार्टनर से सामंजस्य स्थापित करें तो लाभ होगा। स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें। अगली वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि योजनाओं में सफलता मिलेगी, साथ ही आपको व्यवसाय में लाभ मिलेगा। मेहमान का आवागमन हो सकता है आपके परिवार में, उससे मन प्रसन्न रहेगा। अगली राशि धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए नौकरी में मान सम्मान बढ़ेगा, सरकारी क्षेत्र में अटके हुए कार्य बनेंगे आपके, व्यवसाय में विस्तार का भी प्रबल योग है, तो आप इन सब चीजों का विशेष ध्यान रखें, आपके लिए दिन अच्छा रहेगा।
ठीक है पंडित जी, अब अंतिम तीन राशियाँ, मकर, कुंभ और मीन राशि वालों का आज का दिन कैसा बीतेगा?
मकर राशि। मकर राशि वालों के किसी चिंता से आप ग्रसित रह सकते हैं, साथ ही आप अटका कार्य बनेगा, धर्म में आस्था बढ़ेगी और आज के दिन थोड़ा अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वाणी पर नियंत्रण रखें तो कार्य सिद्ध होगा, साथ ही व्यवसाय क्षेत्र में आप थोड़ा ध्यान रखें, अगर कोई आपका वर्कर या आपका पार्टनर है तो उस पर नजर रखें, साथ ही वाहन नियंत्रण में चलाएं, ज़्यादा स्पीड में ना चलाएं तो आपके लिए दिन अच्छा रहेगा। आखिरी और अंतिम राशि मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए नौकरी में सम्मान बना रहेगा, साथ ही आपको कार्य योजना में सफलता मिलेगी, व्यवसाय में धन लाभ के योग बन रहे हैं, आपका मन प्रसन्न रहेगा और आपके परिवार में शांति का वातावरण और खुशहाल का वातावरण रहेगा, जिससे और भी आपका मन प्रसन्न रहेगा।
ठीक है, देखिए पंडित जी, ये तो हमने राशियों का ज़िक्र किया कि आज के राशि वालों के दिन कैसे बीतने वाले हैं, लेकिन आज चूँकि भाई दूज का त्योहार भी है, ऐसे में अब हम जानना चाहेंगे कि आज भाई दूज आखिर मनाया क्यों जाता है, इसके पीछे का महत्व और आज का जो शुभ मुहूर्त है भाई दूज मनाने का वो क्या है?
भाई दूज देखिए, आपका राहु काल साढ़े बारह बजे से डेढ़ बजे है। बारह बजे से पहले आप भाई दूज, जैसे शहर में तो एक साथ ही मना लेते हैं, लेकिन गांव देहात में अलग-अलग टाइम पर, तो आप प्रातः सात बजे के बाद और बारह बजे से पहले जिस समय आपको उचित लगे उसमें आप भाई दूज मना सकते हैं। साथ ही क्योंकि द्वितीया तिथि है, साथ ही आज भाई दूज क्यों मनाया जाता है? भाई दूज भाइयों के लिए व्रत बहनें रखती हैं। ये जो आपका त्योहार है ये केवल और केवल भाइयों की रक्षा के लिए। यहाँ तक अगर यमराज भी अगर आपके भाई के प्राण लेने आ रहे हों तो उनको भी वापस जाना पड़ता है बहन की इस दृढ़ प्रतिज्ञा के सामने। तो इसमें कई लंबी कहानी है कि अगर एक थे तो उनका प्राण स्वयं यमराज लेने आए, लेकिन बहन ने ऐसी विधि विधान से पूजा की, उनके लिए व्रत रखा और ये पूजा की भाई दूज की, तो उनके प्राण बच गए और उनको सुरक्षा प्रदान की। तो बहनों का ये स्नेह होता है, जैसे रक्षाबंधन होता है वो भी भाई बहनों का पवित्र त्यौहार होता है, ऐसे ही भाई दूज भी भाइयों के लिए ही होता है।
हम्म।
आपकी बहनें आपके लिए समझिए जीवन दान का काम करती हैं, एक नया जीवन दे रही हैं। ऐसे हर वर्ष वो आपको आशीर्वाद प्रदान करती हैं और आपके लिए व्रत रखी हैं, जिससे आपको लंबी आयु के साथ कार्य क्षेत्र में प्रगति मिले।
ठीक है, देखिए पंडित जी, रक्षाबंधन और ये जो पर्व है ये दोनों ही भाइयों के हम लंबी आयु के लिए रखते हैं, हर एक बहन रखती है जहां तक मेरा मानना है। ऐसे में रक्षाबंधन और भाई दूज में आखिर अंतर किस प्रकार से है?
देखिए, रक्षाबंधन होता है, अब बहन अपने भाई के हाथ में कलाई बांधती है, उससे उसको प्रण देती है कि आप हमारी रक्षा करेंगे। और जो भाई दूज होता है इसमें बहन अपने भाइयों के लिए सुरक्षा के लिए व्रत रखती हैं। तो ये जो भाई दूज होता है ये भाइयों के लिए और भी समर्पित होता है और इसलिए भाई दूज एक पवित्र त्योहार है और भाई बहनों का हमेशा स्नेह बना रहे, ऐसे त्योहार हमारे हिंदू सनातन में हर वर्ष अपने तय समय पर हम लोग मनाते हैं और अपने भाई बहन का स्नेह और प्यार हमेशा स्थापित रहे, इसकी, इसका प्रण लेते हैं।
हम्म। ठीक है, देखिए रविशंकर जी आपने जिक्र किया और आपने मुहूर्त भी बताया कि किस मुहूर्त में हमें भाई दूज का त्यौहार मनाना चाहिए, लेकिन इस त्यौहार को मनाने के लिए जो विधि विधान है उसका क्या पालन करना चाहिए, किस तरीके से उसको मनाया जाता है?
देखिए, महिलाएं आप जानती हैं खील और ये चूरा लैया ये सब होता है, रखती हैं और कई प्रकार के अनाज एक घेरी बनाती हैं, उसमें कई प्रकार के अनाज रखकर कई प्रकार के औषधीय कांटे भी रखती हैं और उनमें जो उन अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग परंपरा है, तो उस विधान से भाई दूज की पूजा करती हैं और अपने भाई के रक्षा के लिए प्रण लेती हैं और उनकी सुरक्षा प्रदान करने लिए के लिए भगवान से ऐसी प्रार्थना करती हैं और पूजा पाठ करके उसको समाप्त करती हैं।
ठीक है पंडित जी, आपने जिक्र किया कि आज भी तकरीबन 12 बजे के दौरान का वो समय होगा जब राहु काल का असर देखने को मिलेगा और आपने कहा कि सुबह सुबह सात बजे के बाद से हम भाई दूज का पर्व मना सकते हैं। जब राहु काल का असर खत्म हो जाएगा तो क्या उसके बाद एक बार फिर से भाई दूज का त्योहार मनाया जा सकता है?
देखिए, राहु काल अगर खत्म होगा तो थोड़ा समय ही द्वितीया तिथि रहेगी, क्योंकि द्वितीया तिथि मतलब आपका चौदह को भी आरंभ हो रही है, तो इसका आपको विशेष ध्यान रखना होगा, क्योंकि जो भाई दूज की पूजा होती है वो द्वितीया तिथि में ही होती है, तो इसका आपको विशेष खास ध्यान रखना होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप सुबह स्नान निवृत्त होके अगर पूजा करती हैं तो आपके लिए बेहतर रहेगा।
ठीक है, यानी कि कोशिश करें कि जो इस त्योहार को मना रही हैं बहनें वो सुबह ही अपने भाई की पूजा अर्चना कर लें और उनके लंबी आयु की प्रार्थना कर लें।
जी। जी।
ठीक है, ये तो हर दिन का विशेष होता है, लगातार हम हर एक एपिसोड में जिक्र करते हैं। आज का विशेष क्या है?
देखिए, अगर आपको आज का विशेष ये है, अगर आपकी कुंडली में बुध नीच का है या अशुभ ग्रह है तो आप बुधवार के दिन गाय को हरा चारा खिलाइए। अगर ये भी ना हो पाए तो गणेश जी को दुर्वा चढ़ाइए। साथ ही मैं एक उपाय और बताता हूं आपको विशेष। आपको धन संपदा की अगर कमी हो रही है, आपके सामने कोई रास्ता नहीं दिख रहा है, तो आप कार्तिक मास चल रहा है, इसमें नियमित तुलसी माता को जल अर्पित करें। साथ ही आप जो शाम को घी का दीपक जरूर जलाएं अपने हाथों से, और ऐसे प्रतिदिन करें कार्तिक मास में, तो आने वाला आपका भाग्य चेंज होगा। साथ ही आपको धन संपदा की कमी नहीं रहेगी आने वाले अगले कार्तिक मास में। तो इसका आप विशेष ध्यान रखें और ऐसा करेंगे तो आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी।
बिल्कुल ठीक है, धन्यवाद पंडित जी हमारे साथ इस खास कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। तो हमारे दैनिक कार्यक्रम समय चक्र में फिलहाल के लिए बस इतना ही। कल एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए बने रहिए Prime tv के साथ। नमस्कार।